नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Drishti IAS के इस नई वीडियो में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जल्द ही आपकी यूपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा होने वाली है और इस प्रारंभिक परीक्षा में आप अपनी तैयारी का सही तरीके से मूल्यांकन कर सकें, इसी को ध्यान में रखते हुए हमने आपके लिए एक सीरीज की शुरुआत की है जिसका नाम है target UPSC prelims 2024 current affairs MCQs practice series. इस सीरीज के माध्यम से हम अलग-अलग खंडों के अंतर्गत कुछ प्रश्नों को लेकर के आपके सामने आते हैं और इन प्रश्नों के माध्यम से उम्मीद करते हैं कि आप अपनी तैयारी का मूल्यांकन कर सकें और जहां भी सुधार करने की आवश्यकता है वहां सुधार कर सकें। आज हम जिस खंड से संबंधित प्र-, संबंधित प्रश्नों को आपके सामने लेकर के आए हैं वो भूगोल से जुड़ा हुआ है, तो भूगोल के ही प्रश्नों पर आज बात करने वाले हैं। आज का पहला प्रश्न है, दक्षिण पूर्वी एशिया में दक्षिण से उत्तर की ओर जाने पर नीचे दिए गए नगरों का सही स्थिति क्रम क्या है? एक बैंकॉक, दो हनोई, तीन जकार्ता, चार सिंगापुर। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए चार दो एक तीन, ऑप्शन बी तीन दो एक चार एक, ऑप्शन सी तीन चार एक दो, ऑप्शन डी चार तीन दो एक। तो चलिए इन नगरों की अवस्थिति जानने का प्रयास करते हैं। दक्षिण पूर्व एशिया के देशों की इन राजधानियों को सामान्य तौर से देखने का प्रयास करते हैं कि ये कहां कहां पर स्थित हैं। एक जकार्ता का नाम दिया गया है, तो आप देख सकते हैं दक्षिण में यहाँ पर जकार्ता स्थित है। इसके बाद हम सिंगापुर की अवस्थिति देखें तो सिंगापुर सिटी सिंगापुर की राजधानी है जिसकी अवस्थिति यहाँ पर है। इसी प्रकार से अगर हम बैंकॉक थाईलैंड की राजधानी की बात करें तो ये यहाँ पर स्थित है और हनोई जो वियतनाम में स्थित है उसकी अवस्थिति यहाँ पर है। तो इस प्रकार से अगर इसके क्रम को देखेंगे तो जकार्ता दक्षिण से उत्तर की तरफ जाएंगे तो जकार्ता सबसे पहले आएगा, इसके बाद सिंगापुर सिटी, इसके बाद बैंकॉक और उसके बाद हनोई आएगा। तो इस प्रकार से जो अवस्थिति हो जाएगी वो जकार्ता, सिंगापुर, बैंकॉक और हनोई होगी। और इस प्रकार से जो विकल्प यहां पर दिए गए हैं तीन, चार, एक और दो, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। इस प्रकार से उत्तर सी इसका सही होगा। आज के अगले प्रश्न को देखते हैं। एशिया के खनिज संसाधनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है अभ्रक और बॉक्साइट मुख्यतः भारत में पाए जाते हैं। दूसरा कथन है टिन मुख्यतः मलेशिया में पाया जाता है। तीसरा कथन है मध्य, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण एशिया के देशों में खनिज तेल और प्राकृतिक गैस के भंडार हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सत्य है या है? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी केवल तीन, ऑप्शन डी एक, दो और तीन, उपर्युक्त सभी। चलिए इसकी व्याख्या के आधार पर इसके उत्तर को जानने का प्रयास करते हैं। एशिया में अनेक प्रकार के खनिज जैसे लोहा, मैंगनीज, बॉक्साइट, अभ्रक, टिन, कोयला, खनिज तेल और प्राकृतिक गैस पाए जाते हैं। इन संसाधनों का वितरण असमान है। अभ्रक और बॉक्साइट मुख्यतः भारत में मिलते हैं। टिन मलेशिया, में के अंतर्गत बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, यानी टिन के अंतर्गत मलेशिया बहुत धनी है। इस प्रकार से कथन एक और कथन दो सत्य हो जाते हैं। मध्य, दक्षिण पश्चिम और दक्षिण एशिया के देशों में खनिज तेल और प्राकृतिक गैस के भंडार हैं और इस प्रकार से कथन तीन भी सत्य हो जाता है। तो इसका जो उत्तर होगा ऑप्शन डी होगा, यानी उपर्युक्त सभी। आज का अगला प्रश्न देखते हैं। आज का अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? आपको यह बताना है कि कौन सा सही तरीके से सुमेलित नहीं है। यहाँ पर कुछ नदियों के नाम दिए गए हैं और उसके सामने कुछ वर्णन दिया गया है, तो आपको ये बताना है कि ये वर्णन सही है उस नदी के बारे में या नहीं है। सबसे पहले दिया है जायरे नदी। जायरे नदी के सामने दिया है यह विषुवत रेखा को दो बार काटती है। फिर दिया है लिम्पोपो नदी, यह मकर रेखा को यानी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न को दो बार काटती है। तीसरा दिया है आमूर नदी, यह चीन व मंगोलिया के मध्य सीमा बनाती है। चौथा दिया है मेकोंग नदी, यह दक्षिण पूर्व एशिया की सबसे लंबी नदी है। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं और व्याख्या के आधार पर जानने का प्रयास करते हैं कि कौन सा विकल्प सही है। इसमें विकल्प तीन सही दिया गया है और तीन इसलिए सही है क्योंकि आमूर नदी सुदूर पूर्वी रूस और पूर्वोत्तर चीन के बीच सीमा बनाती है, न कि ये चीन और मंगोलिया के मध्य सीमा बनाती है। तो आपसे पूछा गया है कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो यहां पर विकल्प सी सही हो जाएगा। भौगोलिक अवस्थिति के आधार पर भी इसके उत्तर को देख लेते हैं। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये चीन की अवस्थिति है, ये रसिया की अवस्थिति है और इन दोनों के मध्य ये आमूर नदी एक सीमा साझा करती है। तो ये पूर्वी रूस और पूर्वोत्तर चीन के बीच सीमा बनाती है, न कि चीन और मंगोलिया के बीच। तो इस प्रकार से विकल्प सी सही हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर हम कोंगो जायरे नदी की अवस्थिति देखें तो इस प्रकार से ये नदी जाती है और अफ्रीका के मध्य में पड़ने वाले एक देश डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो में सामान्य तौर से इसकी अवस्थिति है और यहां पर यह अवस्थिति है विषुवत रेखा की। तो विषुवत रेखा को एक बार यहां पर काटा जा रहा है इसके द्वारा और दूसरी बार यहां पर इसको काटा जा रहा है। तो इस प्रकार से ये विषुवत रेखा को दो बार काटती है। इसी प्रकार से अगर हम लिम्पोपो नदी की अवस्थिति देखें तो वो इस प्रकार से यहाँ दक्षिण, दक्षिणी क्षेत्र में, अफ्रीका के दक्षिणी क्षेत्र में पड़ती है और ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है। तो इस प्रकार से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी मकर रेखा को लिम्पोपो नदी दो बार विभाजित करती है। तो ये विकल्प भी सही हो जाएगा। इसी प्रकार से जो मेकोंग नदी है, जो दक्षिण पूर्व एशिया में बहुत बड़े स्तर पर, बहुत बड़े स्तर, बहुत बड़े एरिया को कवर करती है, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि दक्षिणी चीन से होते हुए ये लाओस में और लाओस और फिर मध्य लाओस और बर्मा के बीच यानी म्यांमार के बीच ये सीमा यहाँ पर बनाती है और उसके बाद लाओस में इस प्रकार से बहती है, थोड़ी सी सीमा इसकी थाईलैंड के साथ भी लगती है और फिर थाईलैंड और लाओस के बीच सीमा बनाते हुए इस प्रकार से लाओस और कंबोडिया में प्रवेश करके अंततः वियतनाम और वियतनाम के माध्यम से ये दक्षिण चीन सागर में यहाँ पर समा जाती है।
तो इस प्रकार से विकल्प ए, विकल्प बी और विकल्प डी बिल्कुल सही है और विकल्प सी गलत है और वही इसका सही उत्तर हो जाएगा। आज का अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन आर्कटिक क्षेत्र के पादपों के अनुकूलन है? आर्कटिक क्षेत्र के पादपों के अनुकूलन है, आपको कथनों में से बताना है। पहला, केवल गहरी जड़ प्रणाली वाले पादप ही आर्कटिक क्षेत्र में उग सकते हैं। दूसरा, आर्कटिक पादपों में वृद्धि काल बहुत छोटा होता है। तीसरा, अत्यंत कम तापमान पर भी प्रकाश संश्लेषण करने में सक्षम है। आपके जो ऑप्शन है, ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी केवल एक और तीन, ऑप्शन डी एक, दो और तीन। चलिए व्याख्या के आधार पर इसके उत्तर को जानने का प्रयास करते हैं। केवल सतही जड़ प्रणाली वाले पादप ही आर्कटिक टुंड्रा में पनपते हैं, क्योंकि फर्माप्रोस्ट पादपों की जड़ों को मृदा की सक्रिय परत तक जाने से रोकते हैं। फर्माप्रोस्ट कैसी जमीन की अभिव्यक्ति है? फर्माप्रोस्ट को ऐसी जमीन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो पिछले दो वर्षों से शून्य डिग्री, शून्य डिग्री सेल्सियस या उससे कम के तापमान पर रही है और सामान्य तौर से इसमें मिट्टी भी शामिल हो सकती है, खनिज शामिल हो सकते हैं, चट्टानें शामिल हो सकती हैं और इसमें बर्फ भी इस जमीन में शामिल हो सकती है। तो ऐसी जमीन को हम सामान्य तौर से फर्माप्रोस्ट जमीन के रूप में परिभाषित करते हैं। फर्माप्रोस्ट पादपों की जड़ों को मृदा की सक्रिय परत तक जाने से रोकते हैं और इसलिए सामान्य तौर से सतही जड़ प्रणाली इनमें देखने को मिलती है। आर्कटिक पादप बहुत कम अवधि तक पनपते हैं। गर्मी के आरंभ में ही वे तीव्रता से पुष्प उत्पन्न करते हैं। पादप हिम परत के अंदर पनपने की क्षमता विकसित कर आर्कटिक टुंड्रा के प्रति अनुकूलित हो गए हैं ताकि ये अत्यंत शीतित तापमान पर प्रकाश संश्लेषण कर सके। इस प्रकार से अगर आप इन सारी व्याख्याओं को ध्यान में रखेंगे तो विकल्प बी इसमें सही हो जाएगा, यानी यहां पर जो दूसरा कथन दिया गया है ये बिल्कुल सही कथन है और इसी प्रकार से तीसरा कथन भी सही दिया गया है, जबकि पहला कथन केवल गहरी जड़ प्रणाली वाले पादप ही आर्कटिक क्षेत्र में उग सकते हैं, ये कथन गलत है और विकल्प बी इसमें सही उत्तर हो जाएगा। आज का अगला प्रश्न देखते हैं। आज का अगला प्रश्न है, विश्व में चीन व जापान दो अग्रणी मत्स्य उत्पादक देश हैं। इन क्षेत्रों में मत्स्यन के विकास के कारण हैं। एक, चौड़े मग्न तट के कारण सागरीय जल का छिछला होना। दो, कृषि भूमि की कमी के कारण आहार के लिए मछलियों पर निर्भरता। तीन, शीतोष्ण कटिबंधीय अवस्थिति। चार, ओयाशिवो व क्यूरोशिवो जलधारा का मिलना। आपके ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए केवल एक और चार, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी केवल एक, दो और चार, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं और व्याख्या के आधार पर इसके उत्तर को जानने का प्रयास करते हैं। ओयाशियो करंट, जो कि आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से ध्रुवों से विषुवत रेखा की तरफ बहता है ये करंट, और उसी प्रकार से नॉर्दर्न इक्वेटोरियल करंट गर्म जलधारा है और ये जापान तट पर इस प्रकार से एक गर्म जलधारा ध्रुवों की तरफ इस प्रकार से बहती है। इस क्षेत्र में ये दोनों धाराएं आपस में मिलती हैं और जहां पर गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा आपस में मिलते हैं वो विश्व के सबसे बेहतरीन मत्स्यन क्षेत्रों मत्स्यन क्षेत्रों के रूप में व्याख्यायित होते हैं। यानी वहां पर मछली को पकड़ना, मछली को पकड़ने के लिए वो सबसे बेहतरीन क्षेत्र माने जाते हैं। तो चलिए इसकी व्याख्या के और बिंदु देखते हैं। विश्व में चीन व जापान अग्रणी मत्स्य उत्पादक देशों में से हैं। इन क्षेत्रों में मत्स्यन के विकास के निम्नलिखित कारण हैं। ठंडी जलधारा ओयाशिओ व क्यूरोशिओ की गर्म जलधारा का आपस में मिलना, जैसा कि अभी आपको बताया गया था। चौड़े मग्न तट के कारण सागरीय जल का छिछला होना, यानी उसकी गहराई का कम होना सामान्य तौर से। शीतोष्ण कटिबंधीय अवस्थिति का होना तथा कृषि भूमि की कमी के कारण आहार के लिए मछलियों पर निर्भरता। तो इस प्रकार से विकल्प डी इसमें सही हो जाएगा, यानी उपर्युक्त सभी कारण बिल्कुल सही होते हैं, वे सारे कारणों को ही अभिव्यक्त करते हैं सामान्य तौर से। आज के अगले प्रश्न को देखते हैं। आज का अगला प्रश्न है, अफ्रीका के निम्नलिखित पर्वतों को उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। पहला पर्वत दिया गया है एटलस, दूसरा कैमरून, तीसरा ड्रैकन्सबर्ग पर्वत। नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। आपके ऑप्शन है option A एक दो तीन, ऑप्शन बी दो तीन एक, ऑप्शन सी तीन एक दो, ऑप्शन डी दो एक तीन। तो आपको उत्तर से दक्षिण के क्रम में इनको सामान्य तौर से व्यवस्थित करना है। चलिए इनकी अवस्थिति देखते हैं। जैसे एटलस माउंटेन की अवस्थिति यहाँ उत्तर पश्चिमी अफ्रीका की में पड़ती है। इसी प्रकार से यहाँ कैमरून अवस्थित है एक देश, और कैमरून माउंटेन यहीं पर अवस्थित है। और इसी प्रकार से दक्षिणी अफ्रीका में यहाँ ड्रैकन्सबर्ग की पर्वत की अवस्थिति है। तो इस प्रकार से उत्तर से दक्षिण का क्रम क्या हो जाएगा इन पर्वतों का? एटलस, कैमरून और ड्रैकन्सबर्ग, यानी इस प्रकार से विकल्प ए सही उत्तर इसका हो जाएगा। चलिए इसकी थोड़ी और व्याख्या देखने का प्रयास करते हैं। उत्तर से दक्षिण के क्रम में ही इनका सामान्य तौर से हम व्याख्या करेंगे, जैसे पहले एटलस पर्वत की, फिर का माउंट कैमरून की और फिर ड्रैकेंसबर्ग की। एटलस पर्वत अफ्रीका के उत्तर पश्चिमी तट पर मगरेब में एक पर्वत श्रृंखला है। यह मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया से होते हुए लगभग 2500 किलोमीटर यानी 1600 मील क्षेत्र में फैला है। माउंट कैमरून अफ्रीका के सबसे बड़े ज्वालामुखी में से ज्वालामुखी पर्वत होना चाहिए, यहाँ पर ज्वालामुखी पर्वतों में से एक है, जो पश्चिम कैमरून यानी पश्चिमी अफ्रीका के तट से 4040 मीटर यानी 13,255 फीट की ऊंचाई पर अवस्थित है। ड्रैकेंसबर्ग नामक ड्रैकेंसबर्ग जो नाम है ये ग्रेट एस्कार्पमेंट के पूर्वी भाग को दिया गया है। एस्कार्पमेंट कैसा क्षेत्र होता है? जो किसी बहुत ऊंचे क्षेत्र को निचले क्षेत्र से अलग करता है और एक तीव्र ढाल के रूप में इसको आप देख सकते हैं, तो इसको कहते हैं एस्कार्पमेंट। तो ड्रैकेंसबर्ग नाम ग्रेट एस्कार्पमेंट के पूर्वी भाग को दिया गया है, जो केंद्रीय दक्षिणी अफ्रीकी पठार को आच्छादित करता है। ग्रेट एस्कार्पमेंट इस क्षेत्र में अपने सबसे ऊंचाई तक पहुंचता है, अपनी सबसे अधिक ऊंचाई तक पहुंचता है।
जो कि 2000 से 3482 मीटर यानी पांच छह हजार पांच सौ बासठ से 11424 फीट तक है। यह दक्षिण अफ्रीका में स्थित है, यानी दक्षिण अफ्रीकी देश में स्थित है। वर्तमान में इसका नाम ड्रैकन्स माउंटेन या ड्रैगन माउंटेन है। ये इसकी सामान्य व्याख्या है। चलिए आज के अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपका पहला कथन है, इस क्षेत्र में अपतानी जनजाति निवास करती है। सामान्य तौर से इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है वो कई बार अपातानी जनजाति के रूप में भी की जाती है, इस प्रकार से इसका नाम आता है। दूसरा कथन है, यह जीवंत सांस्कृतिक परिदृश्य का एक अच्छा उदाहरण है जहां मनुष्य और पर्यावरण एक साथ सद्भाव पूर्वक अस्तित्व में है। तीसरा कथन है, यहाँ पाई जाने वाली अपेक्षाकृत सपाट भूमि का उपयोग चावल की आर्द्र खेती के लिए किया जाता है, जिसमें मत्स्य पालन भी किया जाता है। उपर्युक्त कथन निम्नलिखित में से किसका सर्वोत्तम वर्णन करते हैं? ऑप्शन ए नामदफा राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन बी जीरो घाटी, option C Thembang fortified village, option D Majuli नदी द्वीप। चलिए व्याख्या के आधार पर इसके उत्तर को जानने का प्रयास करेंगे। जीरो घाटी एक ऐसा उदाहरण प्रस्तुत करती है कि जीरो घाटी एक उदाहरण प्रस्तुत करती है कि कैसे अपातानी सभ्यता द्वारा सदियों से मानव और प्रकृति के सह अस्तित्व को परिपूर्णता से निभाया गया है। अपातानी जनजाति के निवास करने वाली घाटी उत्तर पूर्व भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में पूर्वी हिमालय की निचली सीमाओं में स्थित है। पूर्वी हिमालय के प्रमुख जातीय समूहों में से एक अपातानियों के पास अनौपचारिक प्रयोग के माध्यम से सदियों से अधिग्रहित प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन और संरक्षण के समृद्ध पारंपरिक पारिस्थितिकी ज्ञान के साथ व्यवस्थित भूमि उपयोग विधियां और समृद्ध पारंपरिक पारिस्थितिकी ज्ञान से समृद्ध एक विशिष्ट सभ्यता है। यह जनजाति विभिन्न त्योहारों, जटिल हैंडलूम डिजाइन, बेंत और बांस शिल्प में कौशल और जीवंत पारंपरिक ग्राम्य परिषदों, जिन्हें बुलियन कहा जाता है, के, के लिए जानी जाती है। इसने जीरो घाटी को एक जीवंत सांस्कृतिक परिदृश्य का एक अच्छा उदाहरण पेश किया है, जहां परंपरागत रीति रिवाजों और आध्यात्मिक विश्वास प्रणालियों द्वारा इस तरह के सह अस्तित्व को बढ़ावा देने के साथ भी मनुष्य और पर्यावरण परस्पर निर्भरता की स्थिति में सामंजस्यपूर्ण रूप से अस्तित्व में है। घाटी की सबसे खास बात, यानी जीरो घाटी की सबसे खास बात, यहाँ सीमित भूमि क्षेत्र का न्याय संगत उपयोग है। यहाँ पाई जाने वाली अपेक्षाकृत समाट सपाट भूमि का उपयोग गीले चावल की खेती के लिए किया जाता है और साथ ही मछली पालन भी किया जाता है। यह व्यवस्थित भूमि उपयोग पैटर्न क्षेत्र में जैव विविधता का उच्च स्तर सुनिश्चित करता है और लोगों की जरूरतों को पूरा करने के लिए घाटी में बहने वाली बारह मासी धाराओं के प्रवाह को सुनिश्चित करने के लिए महत्वपूर्ण वाटर शेड का कुशल संरक्षण करता है। इस समुदाय ने चावल मछली की खेती का एक अनूठा कौशल विकसित किया है, जहां धान के साथ खेतों में मछली पालन भी किया जाता है। आसपास के पहाड़ी ढलानों से पोषक तत्वों के घुलने से कृषि पारिस्थितिकी तंत्र पोषित होते हैं। फसल की कटाई के साथ पोषक तत्वों के नुकसान को बचाने के लिए फसल के अवशेषों और गांवों के कार्बनिक कचरे का उपयोग करके प्रतिस्थापित किया जाता है ताकि साल दर साल मिट्टी की प्रजनन क्षमता बरकरार रहे, यानी सामान्यतः उसकी उपजाऊता बरकरार रहे। और इस प्रकार से विकल्प बी इसमें सही उत्तर हो जाता है। यानी ये जो सारी बातें कही गई हैं, जो सारे कथन कहे गए हैं, ये वस्तुतः जीरो घाटी का सर्वोत्तम प्रकार से वर्णन करते हैं। चलिए आज के अगले प्रश्न को देखते हैं। आज का अगला प्रश्न है, हाल ही के समाचारों में या हाल में समाचारों में रहे मार्शल द्वीप समूह के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, यह भूमध्य रेखा के उत्तर में प्रशांत महासागर में स्थित है। दूसरा कथन है, इसने सॉवरेन को अपनी मुद्रा के रूप में मान्यता दी है, जो विश्व की पहली वैध क्रिप्टो करेंसी मुद्रा होगी। इसका क्वाजालीन प्रवाल द्वीप अमेरिका का एक सैन्य अड्डा व मिसाइल परीक्षण रेंज है। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही नहीं है? आपको ये बताना है कि कौन से कथन सही नहीं है। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल एक और तीन, ऑप्शन सी केवल दो और तीन, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। चलिए इसकी व्याख्या के आधार पर इसके उत्तर को देखते हैं। मार्शल आइलैंड की अगर आप अवस्थिति देखें तो आप देखिए किस प्रकार से यहाँ इसकी अवस्थिति है और ये पैसिफिक ओशन में पड़ता है, ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्व में, और इस प्रकार से आप देख सकते हैं जापान के दक्षिण पूर्व में इसकी अवस्थिति है। इक्वेटर, इक्वेटर, इक्वेटर के यानी भूमध्य रेखा के ये उत्तर में स्थित है। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। मार्शल आइलैंड एक द्वीप गणराज्य है जो प्रशांत महासागर में भूमध्य रेखा के उत्तर में अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के कुछ पश्चिम में स्थित है। इसमें प्रवाल द्वीपों की दो श्रृंखलाएं हैं जिनमें एक हजार से अधिक छोटे द्वीप यानी आइलेट हैं। इस प्रकार से कथन एक सही हो जाता है। ये प्रवाल द्वीप जलमग्न ज्वालामुखियों की क्रेटर परिधि पर प्रवाल कोरल्स के निक्षेप हैं। यह अमेरिका के साथ उन्नीस सौ छियासी में संपन्न और दो हज़ार तीन में पुनर्विचारित एक कॉम्पैक्ट ऑफ फ्री एसोसिएशन के अंतर्गत एक संप्रभु देश है यानी सॉवरेन देश है। अमेरिका मार्शल द्वीप समूह की रक्षा व सुरक्षा विषय पर नियंत्रण रखता है और प्रत्येक वर्ष उसे लाखों डॉलर की सहायता प्रदान करता है। क्वाजालीन प्रवाल द्वीप को अमेरिका ने किराए पर ले रखा है, जहां उसका सैन्य बेस और मिसाइल परीक्षण रेंज है। इस प्रकार से कथन तीन भी सही हो जाता है। मार्शल द्वीप समूह ने सॉवरेन को अपनी मुद्रा के रूप में मान्यता दी है, जो विश्व की पहली वैध क्रिप्टो करेंसी मुद्रा होगी। इस प्रकार से कथन दो भी सही है। ग्यारह सौ से अधिक द्वीपों के समूह की संसद द्वारा एक कानून पारित कर यह घोषणा की गई कि उसकी नई मुद्रा सॉवरेन एक डिजिटल सिक्के के रूप में वितरित होगी और आदान प्रदान की जाएगी। दक्षिण प्रशांत महासागर में हवाई और ऑस्ट्रेलिया के मध्य स्थित मार्शल द्वीप समूह एक संप्रभु देश है जो पहले अमेरिकी डॉलर का प्रयोग करता था। और इस प्रकार से ये सारे कथन सही हो जाते हैं। और आपसे पूछा गया है कि कौन सा कथन, कौन से कथन सही नहीं है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि सभी कथन सही है। आज के अगले प्रश्न को देखते हैं।
सूची एक तथा सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। दो सूचियां दी गई हैं, कुछ बातें कही गई हैं प्रथम सूची में और फिर उनकी व्याख्या के तौर पर कि उनकी अवस्थिति सामान्य तौर से कहां पर पड़ती है सूची दो में दिया गया है। सूची एक में दिया गया है ऑप्शन ए में स्वर्णिम त्रिकोण, फिर बरमूडा त्रिकोण, फिर सुदूर पूर्व का चावल का कटोरा, रेड बेसिन। स्वर्णिम त्रिकोण के सामने दिया गया है म्यांमार, बरमूडा त्रिकोण के सामने दक्षिण पूर्व एशिया का अफीम उत्पादक क्षेत्र, सुदूर पूर्व का चावल का कटोरा के सामने चीन और रेड बेसिन के सामने उत्तरी अटलांटिक महासागर। आपको बताना है कि किस प्रकार से सूची एक सूची दो से सुमेलित है। आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए तीन दो चार एक, ऑप्शन बी दो चार एक तीन, ऑप्शन सी चार तीन दो एक, ऑप्शन डी एक चार तीन दो। चलिए इसकी व्याख्या के आधार पर इसके उत्तर को जानने का प्रयास करते हैं। सामान्य तौर से आपको यहाँ पर मिलान दे दिया गया है, लेकिन जब हम गोल्डन ट्रायंगल की बात करते हैं तो गोल्डन ट्रायंगल की अवस्थिति यहाँ पर पड़ती है। आप देखिए दक्षिण पूर्व एशिया में, इसमें बर्मा का क्षेत्र भी शामिल है और इसमें लाओस का क्षेत्र भी शामिल है और इसमें थाईलैंड का क्षेत्र भी शामिल है। तो इसकी अवस्थिति स्वर्णिम त्रिकोण की कहाँ पड़ जाएगी? दक्षिण पूर्व एशिया का अफीम उत्पादक क्षेत्र इसको माना जाता है। इसी प्रकार से अगर हम बरमूडा त्रिकोण की बात करें तो ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में इसकी अवस्थिति यहाँ पर पड़ेगी। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से सामान्य तौर से अमेरिका के पूर्व में इस प्रकार से और मध्य अमेरिकी देशों के इस प्रकार से ये उत्तर पूर्व में स्थित है, यहाँ पर इसकी अवस्थिति पड़ेगी। जब हम सुदूर पूर्व का चावल का कटोरा की बात करते हैं तो म्यांमार को सुदूर पूर्व का चावल का कटोरा कहा जाता है। और जब हम रेड रेड बेसिन की बात करते हैं तो सामान्य तौर से दक्षिण चीन के दक्षिण पश्चिम में पड़ने वाला सिचुआन क्षेत्र को रेड बेसिन के रूप में व्याख्यायित किया जाता है। तो इस प्रकार से ऑप्शन बी इसमें सही हो जाएगा, यानी स्वर्णिम त्रिकोण से जुड़ेगा दो, इसी प्रकार से बरमूडा त्रिकोण से जुड़ेगा चार, इसी तरह से सुदूर पूर्व का चावल का कटोरा है म्यांमार और रेड बेसिन है चीन। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आज के अभ्यास प्रश्न पर एक सामान्य तौर से नजर डालते हैं। आज का अभ्यास प्रश्न बाद में देखेंगे, पहले अगले प्रश्न को देखते हैं। आज का अगला प्रश्न है, स्वेज नहर क्षेत्र में उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर पड़ने वाली झीलों का सही क्रम है। Option A lake Timsah, little bitter lake, great bitter lake या lake Manzala. Option B great bitter lake, little bitter lake, lake Timsah, lake Manzala. Option C lake Manzala, great bitter lake, little bitter lake, lake Timsah.
Option D lake Manzala, lake Timsah, great bitter lake और लिटिल बिटर लेक। चलिए सामान्य तौर से इसकी अवस्थिति को जानने का प्रयास करते हैं। जो सिनाई स्थल संधि है एशिया और अफ्रीका के मध्य स्थित है। सिनाई प्रायद्वीप आप जानते हैं, सिनाई प्रायद्वीप हाल भी में बहुत ही चर्चा में है और विशेष तौर से इसलिए क्योंकि ये इजिप्ट का यानी मिस्र का उत्तर पूर्वी हिस्से में बढ़ता है और इसकी सीमा इजराइल और गजा पट्टी से लगती है। तो सिनाई स्थल संधि जो है वो एशिया और अफ्रीका के मध्य स्थित है और इसी स्थल संधि पर स्वेज नहर का निर्माण कर लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ा गया है। स्वेज नहर के भूमध्य सागरीय तट पर पोर्ट सईद तथा लाल सागर के तट पर स्वेज बंदरगाह अवस्थित है। स्वेज नहर क्षेत्र में उत्तर से दक्षिण दिशा में अवस्थित झीलों का सही क्रम क्या होगा? सबसे पहले आएगी लेक मंजला, या इसको कई बार लेक मंजाला के नाम से भी जाना जाता है। लेक टिमसा, इसको कई बार टिमसाहा भी कहा जाता है क्योंकि इसकी जो स्पेलिंग होती है वो इस प्रकार से टिमसाहा इस प्रकार से होती है। फिर आती है ग्रेट बिटर लेक और उसके बाद लिटिल बिटर लेक, और इस प्रकार से इसमें विकल्प डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी पहले लेक मंजला, फिर लेक टिमसा, फिर ग्रेट बिटर लेक और फिर लिटिल बिटर लेक इसका सही उत्तर होगा। चलिए आज के अभ्यास प्रश्न को देखते हैं। आज का आपका अभ्यास प्रश्न है, संसार में सबसे लंबी धरातलीय पर्वत श्रृंखला है। श्रृंखला सामान्य तौर से इस प्रकार से लिखा जाता है। आपके ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए आल्प्स पर्वत श्रृंखला, ऑप्शन बी रॉकीज पर्वत श्रृंखला, ऑप्शन सी हिमालय पर्वत श्रृंखला और ऑप्शन डी एंडीज पर्वत श्रृंखला। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद। आप हमारे कार्यक्रम से जुड़े इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। फिर से हम एक सेशन में आपसे मिलेंगे। शुक्रिया।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।